जगता बाबू इतने नीचे गिर जाएंगे, इस बात की कल्पना करते हुए राजनीतिक जीवन में काम करने वाले लोग कल से सिहर रहे हैं। देश के लिए लगातार बिना किसी राजनीतिक भाव से शुद्धता और शुचिता के साथ देश की सेवा करने वाले संगठन राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की तुलना उन्होंने जिस प्रकार से की है, हम समझते हैं कि उन्होंने अपने आप को कल पुनः एक बार नीचे गिराया है। और मुझे अब लगता है कि उनके पार्टी के अंदर जो तेज प्रताप जी समय समय पर उनके खिलाफ आग उगल रहे हैं, अब लगता है कि तेज प्रताप जी शायद सच में जगता बाबू को पहचान चुके हैं।
आरजेडी के बिहार प्रदेश अध्यक्ष और लालू प्रसाद यादव के करीबी माने जाने वाले Jaganand singh ने अफगानिस्तान में तालिबान की तुलना भारत से आरएसएस के संगठन से की। हमारे साथ बात करने के लिए बिहार सरकार में मंत्री jivesh mishra जी हैं। सर, आप आरएसएस बैकग्राउंड से भी आते हैं, क्या लगता है Jaganand singh का ये बयान कितना सही है और कितना जायज़ है?
जगता बाबू पूरी जिंदगी ऐसे जगह खपाए हैं कि उनके अंदर अब विचार शून्यता की स्थिति पैदा हो गई है और अपने ऐसे नेतृत्व को उन्होंने आज कबूला है जो उम्र में उनके पोते के उम्र के बराबर हैं। जगता बाबू इतने नीचे गिर जाएंगे, इस बात की कल्पना करते हुए राजनीतिक जीवन में काम करने वाले लोग कल से सिहर रहे हैं। हमको आश्चर्य लग रहा है कि इतने लंबे समय तक राजनीति करने के बावजूद देश के लिए लगातार बिना किसी राजनीतिक भाव से शुद्धता और शुचिता के साथ देश की सेवा करने वाले संगठन राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की तुलना उन्होंने जिस प्रकार से की है, हम समझते हैं कि उन्होंने अपने आप को कल पुनः एक बार नीचे गिराया है। और मुझे अब लगता है कि उनके पार्टी के अंदर जो तेज प्रताप जी समय समय पर उनके खिलाफ आग उगल रहे हैं, अब लगता है कि तेज प्रताप जी शायद सच में जगता बाबू को पहचान चुके हैं। ऐसा मुझे प्रतीत होता है। मुझे यकीन नहीं हो रहा है कि जगता बाबू का राजनीतिक स्तर इतना नीचे गिर गया है।
उनकी ओर से सर एक दावा है कि जिस तरीके से अफगानिस्तान में तालिबान धार्मिक उन्माद फैला रहा है, उसी तरह भारत में आरएसएस धार्मिक उन्माद फैलाने का काम कर रहा है।
जगता बाबू को कहिए आरएसएस, अ, ज्वाइन कर लें, तब आरएसएस को समझ पाएंगे। जो आरएस आरएसएस के अंदर काम किया है ना, आरएसएस के कार्यप्रणाली को जो जानता है ना, वही आरएसएस को अच्छे से समझ सकता है। और आरएसएस अभी भी कोरोना काल में जिस प्रकार से काम की है समाज सेवा के लिए आगे आकर, बिना अखबार में छपे, बिना कहीं अपने नाम को प्रचारित प्रसारित किए हुए, जब कोई देश के ऊपर विपदा आई है, आपत्ति आई है, आरएसएस के लोग अपने जान की चिंता छोड़कर पहले पंक्ति में खड़े होकर राष्ट्र की सेवा की हैं। और राष्ट्रवाद की बात करना, अगर उनको आतंकवाद दिखता है तो ये जगता बाबू को मुबारक। इसीलिए तो जगता बाबू अब किन किन लोगों के बीच फंसे हुए हैं। और मैंने तो कह दिया कि अब इतने निचले स्तर का बयान जगता बाबू देंगे, ये विचार शून्यता है, राजनीति में उनकी पारी की समाप्ति है। और हम समझते हैं कि इससे खराब बयान इतने लंबे समय तक राजनीति करने वाले लोगों के लिए नहीं हो सकती।
एक आखिरी सवाल है, उनकी ओर से एक दावा यह भी किया जा रहा है कि जिस तरीके से आरएसएस और हिंदुवादी संगठनों की ओर से लगातार अल्पसंख्यक मुस्लिम कम्युनिटी को लेकर लगातार निशाना बनाया जाता है, उसी के आधार पर उनका दावा है कि बिहार देश भर में आरएसएस उन्माद फैला रहा है।
जब वो सत्ता में थे, उनके पास कोई डेटा हो तो उनसे पूछिएगा कि जब यूपीए के साथ सत्ता में वो थे तो इस देश में कितना दंगा हुआ, जरा पूछ लीजिएगा। और सात वर्षों आठ वर्षों से हम सत्ता में हैं तो कितनी कितना क्राइम हुआ, ये तो डेटा पता चल जाएगा। मुस्लिम आज चैन से रह रहे हैं, हिंदू आज चैन से रह रहे हैं कि पहले रह रहे थे। देश का आम आवाम नरेंद्र भाई मोदी के नेतृत्व में सब एक साथ रह रहा है और सब एक साथ मिलकर देश को चला रहा है। देश के अंदर अमन चैन है, देश के अंदर शांति है, और तो और जम्मू कश्मीर जैसा राज्य भी आज शांत है और वहां भी सैलानी अब बड़े पैमाने पर जा रहे हैं। देश के समृद्धि का, देश के अंदर शांति का, देश के अंदर एकता का इससे बड़ा कोई दूसरा उदाहरण नहीं हो सकता है। और जगता बाबू तो अपने शासनकाल को जरा देख लें, कितना उन्माद फैलाए हैं। बिहार का शासनकाल देख लें कि पाँच बजे के बाद उनके शासनकाल में घर से बाहर लोग नहीं निकलते थे। अब जगता बाबू अगर ये सब बात कर रहे हैं तो बड़ा आश्चर्य हमको हो रहा है। मैंने तो एक ही लाइन में कहा कि जगता बाबू इतने नीचे गिर जाएंगे, इसकी कल्पना पक्ष विपक्ष के सभी राजनीतिज्ञ कल से इस बात को सोच रहे हैं कि जगता बाबू का स्तर क्या हो गया, किस प्रकार का हो गया, लोग चिंता कर रहे हैं इस बात।
तो ये थे jivesh mishra जी, जिनका साफ तौर पे कहना है कि Jaganand singh से ऐसी बयान की उम्मीद बिल्कुल भी नहीं थी। दिल्ली से News4Nation के लिए मैं धीरज सिंह।